हेलो फ्रेंड्स, सभी का स्वागत है एक और clash of clans के इंटरेस्टिंग एपिसोड में। तो भाई ये वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। जैसा कि अभी देख सकते हो थर्टी फोर्टी सेकंड में मेरा आर्मी बनने वाला है। पर क्या इंटरेस्टिंग होने वाली है भाई, वॉर के अंदर अगर हम आए तो भाई अभी मेरा एक अटैक बचा है जो मैं इस वीडियो में अभी लाइव में अटैक करने वाला हूं। उसके अलावा अभी स्टार स्कोर देखोगे तो 71 72 ऑलरेडी हो चुके हैं एंड ऑलमोस्ट सारे अटैक्स यहाँ पर आप देख सकते हो 3 हो गए, बस ये 3 बेस बचे हैं बीच के नंबर 5 7 एंड 9 एंड इसके अलावा 3 हो गए सारे। अब हमारा एक प्लेयर ऑफलाइन बैठा हुआ है, डीपी भाई ऑनलाइन ही नहीं आ रहे, कॉल स्विच ऑफ जा रहा है। देखो मैं आपके सामने भी कॉल करके देखता हूँ, अगर ये ऑनलाइन आ जाए तो हमारा परफेक्ट वॉर हो जाएगा, क्योंकि अब बस केवल मेरा ही एक अटैक बचा हुआ है। ये देखना मैं कॉल कर रहा हूँ
Your calling is currently switched off.
तो स्विच ऑफ जा रहा है भाई का फोन भी ना, व्हाट्सएप पे ऑनलाइन है भाई, तो मतलब वो ऑनलाइन होते हैं ना दो अटैक हो जाते हैं, तो मेरे हिसाब से तो वो दो अटैक मिस हो जाएंगे। बाकी अदरवाइज क्या इंपॉर्टेंट अपोनेंट का War Win Streak 15 का है, जिसको अभी हम ब्रेक कर देंगे, बिल्कुल आपके इसी वीडियो में हम ब्रेक करने वाले हैं। तो ये इंटरेस्टिंग है यार, जो अपोनेंट्स होते हैं उनके War Win Streak ब्रेक करने में एक अलग ही आनंद आता है, बोले तो मजा आता है। बाकी भाई मजा तो ठीक है, बाहर बारिश हो रही है और ठीक है, मैं ये रात को शूट कर रहा हूँ, वीडियो आएगी कल। बाकी आर्मी ट्रेन हो चुकी है, एवरीथिंग is fine. मैं जा रहा हूँ नंबर 9 को क्लियर करने। चलो कर देते एक लाइव अटैक, और अपोनेंट की जो थोड़ी सी उम्मीद बची हुई है ना, क्योंकि उनके दो अटैक बचे हुए, दो थ्री कर लेंगे तब भी वो हार जाएंगे। बाकी इस बेस को मैं 3 करके उनकी वो जो बची कुची उम्मीद है ना उस पर भी पानी फेर देना चाहता हूँ। यहाँ सारे 6 के 6 सुपर लून, यहीं से ब्लिम्प, यहाँ एक आर्चर डाल लेते हैं, यहाँ ब्लैक माइन वगैरह लूर हो गई जैसा कि आप देख ही सकते हो। बट यहाँ पर मेरा ब्लिम्प फेल ना हो जाइए भाई, बद्दुआ लगेगी बद्दुआ अगर फेल हो जाएगा तो, क्योंकि वीडियो में अटैक कर रहे हैं, वीडियो में तो बेइज्जती नहीं होना चाहिए ना यार। बाकी ठीक है, चलो अब सुपर आर्चर क्लोन अपन ने किया है। मेन यहाँ पर मेरा जो टारगेट है वो टाउन हॉल लेना, और टाउन हॉल की तरफ अभी आप देख सकते हो कोई नहीं जा रहा। खैर अब वो तो होना ही था। बाकी अब क्या लेने वाले हो, ले लो जो भी लेना है। मोनो हाँ निकाल लो यार, घर की खेती है, कहाँ दिक्कत आ रही है? अरे दिक्कत तो है ही ना रे। चलो यहाँ से अपर साइड से मैं पूरा आर्मी डिप्लॉय कर देता हूँ। एंड यहाँ रेज टावर एक्टिवेटेड है, वार्डन एबिलिटी मैं बहुत अर्ली दे दूंगा। उसके पीछे रीजन तो मतलब क्या ही है, क्योंकि यार रेज टावर है तो मेन यही है जो है। एंड यहाँ पर दो आर्चर दो मिनियन सब डाल लेते हैं। And we have enough time to just get a 3 star on that base. I don't know क्या होने वाला है, बट बाकी अभी यहाँ पर अटैक तो बढ़िया जा रहा है। बेस के अंदर में मेरे हिसाब से तो कुछ नहीं बचा है, बेस खत्म, क्योंकि मेन जो कोर था वो डाउन हो चुका है। क्लियरिंग के लिए मेरे पास 7 गॉब्लिन पड़े हुए हैं जो बाहर क्लियर कर दे। गॉब्लिन सुपर बारबेरियन की खड़े बाजार में बेइज्जती कर रहा हूं मैं। चलो ठीक है, यहाँ से सुपर बारबेरियन डिप्लॉय करना मैं शुरू करता हूँ। एंड अपने पास जितने भी है सब डिप्लॉय कर लिए अपन ने। यहाँ पर किंग का एबिलिटी अपन यूज कर लेते हैं एंड ये जो बचा हुआ बेस है इसको भी कर देते हैं थ्री। एंड अपोनेंट तो भाई नहीं आ सकता हमारे क्लोज भी, दो अभी स्पेक्टेटर चल रहे हैं, बट स्टिल कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। रॉयल चैंपियन गायब मोड ऑन भाई, I love that पेट, अब तक का अमेजिंग पेट है भाई ये। भाई क्या मतलब रॉयल चैंपियन का जो वैल्यू बढ़ा करके देता है ना यार ये वाला पेट, वो मतलब कहीं नहीं अड़ता यार, वो amazing amazing into mind blowing into thousand है भाई। बाकी मैंने Monty राणा वाले अकाउंट, मिस्टर वाइटी वाले अकाउंट से भी अटैक किए, वो भी मैं आपको दिखा दूंगा, थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड में दिखा दूंगा अपने चार अटैक्स। एंड भाई ये स्ट्रेटजी यूज करो, कोई बेस हो, सिक्सटीन हो, फोर्टीन हो, फिफ्टीन हो, सब पे ओवर पावर्ड जा रही है और ओवर पावर्ड तरीके से आप थ्री स्टार गेन कर लोगे। अभी ये तो लोअर क्लियर करने के हिसाब से अटैक किया था मैंने, ठीक है, मेरे को लगा नहीं था कि हम ये War Win कर लेंगे, बट फिर हमारा परफॉर्मेंस ज़्यादा ही अच्छा हो गया, तो अब हमने War Win कर ली है कंफर्म ये थ्री के साथ। अब ये मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि अगर मैं दिखाऊंगा यहाँ पर हमारा 73 स्टार स्कोर हो चुका है। अगर अपोनेंट में आऊंगा, अपोनेंट के एक नंबर सिक्स का एक अटैक बचा हुआ है, नंबर एट का भी एक अटैक बचा हुआ है। अब हमारे बेसिस जो बचे हुए वो पर वो अगर दोनों भी थ्री कर देते हैं, बट अगर हमारा परसेंटेज में वो हमारे बराबर नहीं आ पाएगी, अगर वो दोनों थ्री भी कर लेते हैं स्टिल तब भी, एंड सेवेंटी थ्री हम कर चुके हैं, तो मेरे को लगता भी नहीं है कि वो दो अटैकर टाउन हॉल फिफ्टीन वाले हमारे टाउन हॉल सिक्सटीन पे आगे थ्री स्टार निकाल देंगे दोनों के दोनों, तो नहीं होने वाला। वो तो आपको वो रिजल्ट इसी वीडियो में देखने को मिल जाएगा। एंड बाकी मैंने अटैक किया था नंबर वन टू थ्री फोर line से टाउन हॉल सिक्सटीन को उड़ाए थे। चलिए मैं फास्ट फॉरवर्ड में दिखा देता हूँ, ये बेस है, चलिए कर लेते हैं इसको फास्ट फॉरवर्ड में फोर एक्स में दिखा रहा हूँ भाई। ये मेन सुपर आर्चर क्लोन की गई है अटैक के अंदर में, एंड उसके बाद में रूट राइडर के साथ में आर्मी डाली गई है। यहाँ पर मैंने सुपर आर्चर डाली टीएच के ऊपर, इनविजिबल था वहां पर, I know तो मेरे को ज्यादा वैल्यू चाहिए भी नहीं था, तो मेरे को केवल टाउन हॉल फोकस था, क्योंकि वहां पर दो स्पेल टावर थे जो मेरे को मिलने वाले थे। यहाँ पर पॉइजन टावर उधर की तरफ में चला गया, तो मैंने आर्मी स्पैम भी उसी साइड से कर दी, सीसी को एक साइड कॉर्नर में बुला के इलेक्ट्रो टाइटन से किल कर दिया, फिर वार्डन के साथ में हीलिंग टोम का यूज किया, अटैक को देखते देखते थ्री किया, इजिली थ्री हो जाता भाई। हीलिंग टोम मैक्स कर लो, हीलिंग टोम इस वाली आर्मी के लिए तो वरदान है भाई, रेज जेम से काफी अच्छा वर्क होता है हीलिंग टोम में, बट कुछ अटैक मैं रेज जेम में करता हूँ जहां हीलिंग टोम मैक्स नहीं है, जहां रेज जेम मैंने थोड़ा अर्ली मैक्स कर दिया था। बाकी हीलिंग टोम अमेजिंग है। बाकी ये अटैक मैंने किया था नंबर वन पे, जो कर दिया था थ्री स्टार। चलिए अभी आगे और फटाफट से मैंने वन टू थ्री फोर के अटैक दिखा रहा हूँ आपको, नंबर टू का अटैक दिखा देता हूँ। Here we go, fast forward भाई, इसमें भी मेन मैंने सुपर आर्चर की थी, वो भी मैंने टाउन हॉल पे की थी या बैक साइड में की थी, नहीं बैक साइड में की थी इसमें मैंने। चलो ठीक है, इसमें टाउन हॉल अप्रोच ही नहीं किया, बैक में सुपर आर्चर क्लोन किया, एक पूरा कंपार्टमेंट डाउन किया, बेस के अंदर में एक छोटा सा गड्ढा बन गया, एंड उसके बाद मैंने आर्मी डिप्लॉय करी अपनी मोनोलिथ के ऊपर से पूरा घूम करके एंडिंग में जाकर के टाउन हॉल को टारगेट किया गया।
मतलब इस स्ट्रेटजी में है ना जो डर होता है ना वन स्टार होने का, मेरे को वो नहीं लगता। मैं बिल्कुल बैक एंड से पूरा आर्मी डाल देता हूँ, टाउन हॉल अप्रोच करता हूँ बिल्कुल at the end of the base, but still ये आर्मी इतनी ज्यादा ओपी है कि टाउन हॉल भी मिल जाएगा एंड ओवर पावर तरीके से अटैक को आप थ्री स्टार में कन्वर्ट कर दोगे। तो ये था हमारा नंबर टू पे अटैक। चलिए मैं नंबर थ्री वाला भी दिखा देता हूँ। सारे मैक्स टाउन हॉल सिक्सटीन बेसिस थे, सबके सबको सेम आर्मी से ध्वस्त कर दिया गया है। और ये अटैक के ऊपर मैं एक पर्टिकुलरली डेडिकेटेड वीडियो भी बना चुका हूं जिसमें स्ट्रेटजी एक्सप्लेन किया, आई बटन में चेक कर लेना। बाकी मैंने एक लेजेंड अटैक वाला वीडियो कल ही ड्रॉप किया था, वो वाला वीडियो भी आप देख लेना, उसमें लेजेंड अटैक किए थे लाइव, उसमें भी आपको मोटा मोटा इस आर्मी के अलग अलग बेसिस के अटैक आपको देखने को मिल जाएंगे। एंड लेजेंड पुशिंग के लिए सिक्स की अगर आपको करना है ना तो ये आर्मी का एवरेज हिट रेट आप ईजिली निकाल लोगे टू एट्टी, क्योंकि जब तक रूट राइडर नहीं होता नर्फ तब तक ये आर्मी है भगवान, मतलब लिटरली गॉड आर्मी है भाई। करते कोई बेस हो आप स्पैम मारो अटैक थ्री हो जाएगा। देखो वैसे मैं स्पैम ठीक है स्पैम करो और भाई थ्री हो रहा है तो क्यों मेहनत करनी, बाकी बस सुपर आर्चर करना जिसको आता है उसके लिए तो इजीली सारे बेसिस क्रश होते जाएंगे इस तरीके से। चलिए इस अटैक के बाद तो आपको वॉर का रिजल्ट दिखाने वाला हूं। क्या लगता है विन कर लिया होगा या अपोनेंट ने तीन स्टार स्कोर कर दिया होगा? खैर उनके अटैक दो ही बचे थे, बाकी दो तो लोअर के बचे हुए थे, तो उनमें तो कुछ कर भी नहीं सकता था अपोनेंट। क्या सेवेंटी थ्री सेवेंटी थ्री कर दिया अपोनेंट ने इस अटैक के बाद आपको वो मिलेगा। तो गाइस चैनल पे नहीं हो तो इसी तरह के amazing town hall sixteen and lower TH के वीडियोस बनाने की भी पूरी ट्राई मैं कर रहा हूं, तो भाई सपोर्ट करो। सीधा अकाउंट थोड़ा अटका पड़ा है काफी दिनों से, तो सब्सक्राइब कर देना ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग clash of clans के वीडियोस आपके लिए मैं हम बनाता रहूं, आगे भी आते रहेंगे। बाकी कैसा लगा ये वाला वॉर, काफी इंटेंस हुआ था एंड भाई हमने वॉर विन करा लूज करा वो तो अभी आफ्टर दैट अटैक पता चल जाएगा। तो ये भी एक थ्री था। सो, तो चलिए अब मैं आपको लेकर के चलता हूं रिजल्ट के ऊपर। तो भाई लोगों अपोनेंट का war win streak finally break हो चुका है। हमने स्कोर कर दिए थे 74 स्टार्स आउट ऑफ 75, केवल एक ही अटैक थ्री नहीं हुआ जो था नंबर पांच पे, वो भी 97% हुआ। एंडिंग में डीपी भी ऑनलाइन आकर दो अटैक कर दिए एंड uh, इनका जो फिफ्थ नंबर पे अटैक था वो भी 96 हुआ था। 96 97 दो ट्राई हुए, बाकी सारे बेसिस क्लियर कर दिए। एनिमी क्लैन का War Win Streak जो कि काफी टाइम से ये यूं खुला रख रहे थे एंड अब इनके एक वो जो रेड वाला पार्ट है ना वो हमने हमारी तरफ से ऐड कर दिया। काफी अच्छा अच्छा वॉर्स खेल रहे, काफी रेड बहुत कम है बट हमारी तरफ से इनको एक रेड दे दिया गया। बाकी I hope you like that video, if you like it make sure to hit the like, share and subscribe. Meet you in the next video. Nice day clasher, love you all.